पाट छे चिडिया उड़ गई दो मित्र थे प्रवीन और रुहान एक दिन दोनों पाट शाला से घर जा रहे थे रास्ते में वे एक पेड़ के नीचे छाया में बैट गए तभी उन्हें एक ओर से हलकी सी आवाज सुनाई थी दोनों ने इधर उधर देखा सामने काटो वाली जाड़ी में एक छोटी चिडिया फसी थी प्रवीन दोड़ कर उसे काटो से बाहर कर जाड़ी से निकाल लाया काटा चुपने से उसके पैर से खून बहरा था दोनों ने मिलकर अपनी बोतल के पानी से उसका घाव थोया पानी के कुछ पूंदे उसकी चोंच में डाली चिडिया ने आखे खोल दी उसने डरते डरते दोनों को देखा प्रवीन ने धीरे से उसे डाल की उपर बैठा दिया अपने खाने के डिब्बे से बचा हुआ रोटी का टुकडा उसके आगे रग दिया चिडिया धीरे धीरे रोटी का टुकडा खाकर चीची करती हुई फुर्र से उड़ गई